pension आज की ताज़ा खबर, अब नहीं रुकेगी pension. अब दोस्तों, अगर आप एक pension धारक हैं और आपकी pension रुकी हुई है तो उसके बारे में भी डिटेल वाइज जानकारी दी जाएगी कि आप उस pension को कैसे प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन जो सरकार द्वारा ताज़ा खबर अपडेट की गई है दोस्तों, वह ये है कि अब किसी भी pension धारक की pension नहीं रोकी जाएगी। लेकिन दोस्तों, इसके लिए आपको एक दस्तावेज जमा करना होगा। दोस्तों, यह कौन सा दस्तावेज है और किस प्रकार से आपको जमा करना होगा, कहां पर आपको जमा करना होगा, इसकी डिटेल वाइज जानकारी हम आपको यहां पर देने वाले हैं। साथ ही दोस्तों, यह दस्तावेज जमा करने की जो अंतिम तिथि है वह 31 दिसंबर 2021 सरकार द्वारा निर्धारित की गई है। जो भी pension धारक यह दस्तावेज जमा नहीं करेगा तो उसकी pension रोक दी जाएगी और फिर उसको दोस्तों यह pension नहीं दी जाएगी तब तक वह यह दस्तावेज जमा ना कर दे। तो अगर आप भी एक pension धारक हैं और pension लेते हैं और आप चाहते हैं कि भविष्य में आपकी कभी भी pension ना रुके तो इस वीडियो को पूरा वॉच करिएगा और इस दस्तावेज को आप जरूर जमा करिएगा। दोस्तों, यह कौन सा दस्तावेज है, कहां पर जमा करना है, उसके बारे में हम आपको यहां पर डिटेल वाइज जानकारी देने वाले हैं। लेकिन यह वीडियो आपको लास्ट तक देखनी होगी, तभी दोस्तों इसकी जानकारी आप अच्छी तरह से प्राप्त कर पाएंगे और तभी यह दस्तावेज आप जमा कर पाएंगे। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा शेयर भी कर दीजिए। अब दोस्तों, यहाँ पर आपको बता दें कि सरकार द्वारा क्या ताज़ा अपडेट जारी की गई है, क्या ताज़ा खबर है, वह हम आपको यहाँ पर जानकारी दे देते हैं। अब दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर बताया गया है कि सरकार द्वारा pension धारकों के लिए एक बड़ी अपडेट जारी की गई है। अब किसी भी pension धारक की pension नहीं रोकी जाएगी। ठीक है दोस्तों, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि सरकार द्वारा जो भी pension धारक हैं उनको अपना एक दस्तावेज जमा करना होता है। साथ ही दोस्तों, कुछ pension धारकों की pension रोक दी गई है, लेकिन अगर वह यह दस्तावेज जमा कर देते हैं तो उनकी जो pension है वह सरकार द्वारा फिर से चालू हो जाएगी और दोस्तों उनकी फिर कभी भी pension नहीं रोकी जाएगी। अब यहाँ पर बताया गया है कि दोस्तों साल में एक बार आपको यह दस्तावेज जमा करना होता है जिसका नाम है लाइफ सर्टिफिकेट। अब दोस्तों इसकी जो अंतिम तिथि सरकार द्वारा निर्धारित की गई थी वह 30 नवंबर 2021 अंतिम तिथि थी। लेकिन दोस्तों एक बार फिर से इस दस्तावेज को जमा करने की अंतिम तिथि को आगे बढ़ा दिया गया है। अगर आपने यह दस्तावेज अब तक जमा नहीं किया है तो दोस्तों आप अपना दस्तावेज जमा कर दीजिए और जो आपकी रुकी हुई pension है वह फिर से चालू हो जाएगी। अब दोस्तों आपको बता दें, यहाँ पर बताया गया है कि लेकिन pension भोगियों को हो रही दिक्कतों को देखते हुए सरकार ने यह कदम उठाया है कि लाइफ सर्टिफिकेट जमा करने की जो अंतिम तिथि है उस तिथि को आगे बढ़ा दिया गया है। अब दोस्तों, आपका जो लाइफ सर्टिफिकेट है आपको कहाँ पर बनाना है, कहाँ पर जमा करना है, उसके बारे में मैं आपको यहाँ पर डिटेल वाइज जानकारी दे देता हूँ। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि यह लाइफ सर्टिफिकेट आप अपने मोबाइल के माध्यम से भी बना सकते हैं। एक एसएमएस आपको करना होगा, या फिर दोस्तों अगर आप मोबाइल से नहीं बनाना चाहते हैं तो आपको किसी भी जन सेवा केंद्र पर जाकर अपना लाइफ सर्टिफिकेट बनवा लेना है। अब दोस्तों आपको जमा कहाँ पर करना है उसके बारे में भी मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। दोस्तों आगे जानकारी दी गई है कि मिलती रहेगी pension. अब दोस्तों यहाँ पर बताया गया है कि सरकारी pension के लिए लाइफ सर्टिफिकेट जमा करने की जो समय सीमा पहले निर्धारित की गई थी वह 30 नवंबर 2021 अंतिम तिथि थी, जिसमें दोस्तों मेमोरेंडम के अनुसार अब सभी उम्र के सरकारी जो pension है वह 31 दिसंबर 2021 तक जमा कर सकते हैं। दोस्तों मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा कि जो यह लाइफ सर्टिफिकेट है यह उन pension धारकों को जमा करना होगा जो कर्मचारी हैं। जो कर्मचारी हैं वह दोस्तों इस लाइफ सर्टिफिकेट को जमा 31 दिसंबर 2021 तक कर सकते हैं। वहीं दोस्तों इस दौरान किसी भी pension, जो pension आपकी रोक दी जाती है वह pension आपकी नहीं रोकी जाएगी और विभाग ने pension डिसबर्सिंग अथॉरिटी यानी कि दोस्तों यहाँ पर पीडीए को pension का भुगतान बरकरार रखने को भी कहा गया है। अब दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो यह लाइफ सर्टिफिकेट है यह दोस्तों केवल उन्हीं pension धारकों को जमा करने हैं जो सरकारी कर्मचारी थे, जो रिटायर हो चुके हैं। लेकिन दोस्तों जो समाज कल्याण विभाग की तरफ से pension लेते हैं उनको भी मैं आपको यहाँ पर जानकारी देना चाहूँगा कि जिन pension धारकों की pension रोकी गई है, यानी कि जो आम pension धारक हैं उनके बारे में भी यहाँ पर एक जानकारी है दोस्तों, वह मैं आपको दे देता हूँ। दोस्तों यहाँ पर बताया गया कि यह दस्तावेज केवल और केवल उन्हीं pension धारकों को जमा करने हैं जो रिटायर हो चुके हैं। आम pension धारकों को यह दस्तावेज जमा नहीं करने हैं। अब दोस्तों आम pension धारकों के लिए बड़ी खबर ये है कि जो pension pension धारकों की रोकी गई है, चाहे वह उत्तर प्रदेश का हो, राजस्थान का हो, हरियाणा का हो, चाहे वह जिस भी राज्य से रहने वाले हैं। दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ कि सबसे पहले जो मिस्टेक है वह क्या पाई जा रही है। तो सबसे पहले मिस्टेक पाई जा रही है जो आपका आधार कार्ड है, आधार कार्ड में आपकी यहाँ पर नेम डेट ऑफ बर्थ दोस्तों गलत पाई जा रही है।
डेट ऑफ बर्थ गलत पाई जा रही है, आपकी नेम की स्पेलिंग गलत पाई जा रही है, यानी कि दोस्तों आपके जो आधार कार्ड है, आधार कार्ड में जो भी आपके यहाँ पर बायोडाटा है उसमें यहाँ पर सबसे ज़्यादा मिस्टेक पाई जा रही है। फिर दोस्तों दूसरी मिस्टेक ये है कि pension धारक का जो बैंक अकाउंट है वह दोस्तों आपका जो अकाउंट है उसमें केवाईसी नहीं हुई है, नहीं हुई है। दोस्तों तो आपको अपनी केवाईसी करानी है या फिर आपने आधार कार्ड से अपना बैंक अकाउंट लिंक नहीं कराया है तो आप वह लिंक आपको कराना होगा, तभी आपको pension दी जाएगी। या फिर दोस्तों तीसरी कंडीशन ये है जो यहाँ पर मिस्टेक पाई गई है कि जो यहाँ पर pension धारक हैं दोस्तों, pension धारक ने अपने जो फार्म, जो अपना फार्म अप्लाई किया था दोस्तों, तो उनका जो फार्म है उसमें गलत इन्फॉर्मेशन दी हुई है, तो आपको दोबारा से अपना जो फार्म है वह दोस्तों लॉगिन करना होगा। लॉगिन आपको अपना फॉर्म करना होगा दोबारा से, और उसमें जो भी गलती आपसे हुई है वह आपको सही करनी होगी, या फिर आप किसी भी जनसेवा केंद्र पर, सीएससी केंद्र पर जाकर अपनी pension का जो फॉर्म है उसको सही करवा सकते हैं। अगर आपने गलत इन्फॉर्मेशन दी है तो आप सही इन्फॉर्मेशन आप उसमें दर्ज कराइएगा, तभी आपकी pension रोकी जाएगी। और आपको अपना एक मोबाइल नंबर भी उसमें डालना होगा ताकि दोस्तों पता चलता रहे कि जो आपकी pension है आई है या नहीं आई है, उससे आप आसानी से पता घर बैठे ही अपने मोबाइल से कर सकते हैं। दोस्तों आपकी चाहे कितनी भी pension रुकी हुई है, चाहे दो महीने की, चार महीने की, पाँच महीने की, जितनी भी pension आपकी रुकी हुई है वह सभी pension आपकी आना प्रारंभ हो जाएगी। तो दोस्तों अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको भर्ती से रिलेटेड जानकारी दी जाती है और भारत देश में जो भी जिस भी राज्य की योजनाएँ हैं, जो भी योजनाएँ चलाई जाती है, उन सभी की दोस्तों यहाँ पर योजनाओं की जानकारी दी जाती है। दोस्तों ये थे आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। आपको जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा। अब मिलते हैं दोस्तों आपको नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत। अगर आपका कोई भी सवाल है आप सीधे कमेंट बॉक्स में जाइएगा और दोस्तों आप हमें सवाल कर सकते हैं, आपके सवाल का जवाब जरूर दिया जाएगा।